हेलो दोस्तों, आज 5 जनवरी 2024 का दिन bpsc mains यानी उनहत्तरवां bpsc mains का gs paper 2 का कोई आज पे, पेपर था, gs paper 2 का पेपर था आज। तो उसमें आपको ये बताने के लिए वीडियो बनाया जा रहा है कि ये क्या पैटर्न पर bpsc है या नहीं है, क्या bpsc के एग्जाम में यूपीएससी का प्रश्न आ रहा है, ठीक है। तो यही सब बातों पर चर्चा होगी और bpsc किस तरह से क्वेश्चन पूछ रहा है, ठीक है, bpsc किस तरह से क्वेश्चन पूछ रहा है, जब से अड़सठवां bpsc हुई है तब से नया पैटर्न क्या हुआ है, ठीक है। तो बहुत सारे सवालों का जवाब इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा और प्लस आज का क्वेश्चन जो है उसका analysis भी मिलेगा, क्वेश्चन कैसा पूछा जा रहा है, इसका पैटर्न क्या है, बनाने का तरीका क्या होता है, ठीक है, कैसे क्वेश्चन को समझा जाता है, ठीक है, कितने प्रश्न करने होते हैं, बहुत सारे सवाल का जवाब आपको इस वीडियो से आपको आज मिल जाएगा। यदि आप bpsc का स्टूडेंट है तो एक बार वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो पर चलते हैं, शुरू करते हैं कि आज का प्रश्न कैसा था। तो आप जानते हैं कि gs paper 2 का खंड 1 में भारतीय नागरिक शास्त्र जिसको बोलते हैं इंडियन पॉलिटी से क्वेश्चन खंड 1 में 114 नंबर का पूछा जाता है। कितने नंबर का पूछा जाता है? तो खंड 1 में एक सौ चौदह, एक सौ चौदह नंबर का इंडियन पॉलिटी रहता है, ठीक है, इंडियन पॉलिटी 114 नंबर का इंडियन पॉलिटी खंड 1 में रहता है। तो देखते हैं कि किस तरह से बनाना होता है। तो पहला क्वेश्चन जो है 38 नंबर का है, ये क्वेश्चन आपको दिख रहा है, पहला क्वेश्चन है, कितने नंबर का है ये? 38 नंबर का है, ठीक है। पहला प्रश्न 38 नंबर का रहता है, जो कि कितने भाग में रहता है मैं बार बार वीडियो में चर्चा कर देता हूं। एक देखिए ए बी सी डी ई सभी का सभी बनाना अनिवार्य होता है। पहला खंड का पहला क्वेश्चन सभी पांच भागों में विभाजित रहता है और सभी को बनाना अनिवार्य रहता है। पहला 8 नंबर का है, देख सकते हैं, पहला 8 नंबर का, दूसरा भी 8 नंबर का, तीसरा भी 8 नंबर का, चौथा और पांचवा 7-7 नंबर का, टोटल 38 नंबर पड़ जाएगा। तो पहला प्रश्न देखिए, पहले के जमाना में होता था कि टोटल 3 प्रश्न करने होते थे अड़तीस अड़तीस नंबर का bpsc में। थोड़ा मैं यहाँ ले चलता हूँ, यहाँ मैं बता देता हूँ। पहले अड़सठवां bpsc के जो पहले होता था, अड़सठवीं के तक, अड़सठवीं, अड़सठवीं bpsc के पहले 38 क्वेश्चन का तीन, तीन प्रश्न करना होता था, उसमें दो दो मतलब 6 प्रश्न दिया रहता था और उसमें से 3 करना है, तीनों अड़तीस अड़तीस नंबर का रहता था एक खंड में। लेकिन इसमें क्या हुआ कि देखिए, इसमें पहला ही खंड में आपको 5 प्रश्न करना होगा और पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन और तीसरा क्वेश्चन आपको करना होगा। तो इस तरह से क्वेश्चन बदलाव हुआ है खंड 1 में। इस तरह से खंड 2, खंड 3 का भी चर्चा करेंगे। तो पहला प्रश्न हम लोग देख लेते हैं, इसका स्तर भी देखते चलेंगे, ठीक है। पहला प्रश्न क्या है देखिए, तो भारतीय संविधान से संबंधित मूल ढांचे का सिद्धांत, मूल ढांचा का सिद्धांत बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत आप पढ़े होंगे, ठीक है, केशवानंद भारती बनाम केरल राज्य, ठीक है, का आलोचनात्मक मूल्यांकन कीजिए, ये था प्रश्न पहला, मूल ढांचे का सिद्धांत से लेके, ठीक है, बेसिक स्ट्रक्चर में क्या क्या आएंगे, इसके आलोचनात्मक मूल्यांकन करने को कहा। दूसरा है, क्या आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग मतलब E W S, E W S हेतु आरक्षण तर्कसंगत है, टिप्पणी कीजिए। यानी क्या जो ई डब्ल्यू एस को दस परसेंट आरक्षण मिल रहा है, क्या ये तर्कसंगत है, क्या मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए, उस पर टिप्पणी करने के लिए बोला है। तीसरा सब शॉर्ट क्वेश्चन है, लघु उत्तरीय है, पचास शब्द में आंसर दे देना है, पचास शब्द के आसपास में आंसर देना होता है शॉर्ट क्वेश्चन का, ठीक है। <clears throat> फिर आइए तीसरा देखिए, सी में है भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया, अनुच्छेद कितना है तीन सौ अड़सठ, ठीक है, संशोधन प्रक्रिया का आलोचनात्मक वर्णन कीजिए, ये भी कितना नंबर का था, तो आठ नंबर का था, ठीक। बताइए कि किस प्रकार भारतीय संविधान की प्रस्तावना, भारतीय संविधान की प्रस्तावना संविधान के उद्देश्यों की कार्य योजना प्रस्तुत करता है, तो ये प्रस्तावना से प्रश्न आपको रहा, ठीक है। फिर आइए देखिए कि जातीय जनगणना किस प्रकार से बिहार की राजनीतिक राजनीतिक को प्रभावित करेगी। जातीय जनगणना से क्वेश्चन आया, अभी हाल में बिहार में जातीय जनगणना हुआ है, ठीक है, जातीय जनगणना से किस प्रकार से बिहार के राजनीति को प्रभावित करेगी, इस पर वर्णन कीजिए। ये आपका ये पांचों को पांचों बनाना है, कितने शब्द में बनाना होता तो पचास पचास शब्द में, पचास दस परसेंट माइनस प्लस कर सकते हैं आपका इच्छा पर, अगर आप पचास साठ ले लीजिएगा तो आगे बनाने में दिक्कत होगा, पचास या साठ शब्द में आप आंसर ये सबको देना होता है। ये टोटल अब बनाइएगा तो अड़तीस नंबर का हुआ एक प्रश्न, ठीक है। तो प्रश्न नंबर दो चलते हैं, तो ये भी आपको समझ में आ गया होगा कि ये पूरा पॉलिटी से ठीक ठाक है, सब सब्जेक्ट एकदम आप अच्छे से तैयारी करेंगे एम लक्ष्मीकांत पुस्तक से तो आपका तैयारी ठीक ठाक रहेगा तो ही बनेगा। पहले होता था कि रटा रटाया चीज जाएंगे, चार चीज दस बीस क्वेश्चन पर अच्छा से तैयारी हो जाता था तो आराम से तीन चार बन जाता था, लेकिन अब ऐसा नहीं, आप आपको हर टॉपिक को अच्छा से पढ़ना होगा, कहीं से भी क्वेश्चन आ जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर दो चलते हैं। <clears throat> क्वेश्चन नंबर दो क्या है? क्वेश्चन नंबर दो ये भी कितने नंबर का, अड़तीस नंबर का। क्वेश्चन नंबर दो या तो आप ए बनाइए या तो फिर बी बनाइए, दोनों नहीं बनाना है, एक या दो, दोनों में से एक बनाना है, कोई भी बनाइएगा, अड़तीस नंबर का क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। भारतीय संविधान क्या है, देखिए, भारतीय संविधान पाठ के अनुसार राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के, के बीच जो संस्थागत संबंध है पर चर्चा कीजिए, वर्तमान संदर्भ में इसकी बदलती भूमिका पर चर्चा कीजिए। क्वेश्चन ये है, भारतीय संविधान पाठ के अनुसार, मतलब जो भारत में संवैधानिक पाठ जो दिया हुआ यानी संविधान के अनुसार पर राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री के बीच जो संस्थागत संबंध कैसा है, ठीक है, तो इस पर चर्चा करने के लिए कहा गया है, ठीक है। तो ये था, या तो फिर दूसरा है भारतीय संघवाद मूल रूप से राष्ट्रपति के एक राष्ट्रपति के दो एक साथ प्रयास में निहित है। भारतीय राष्ट्रवाद मूल रूप से राष्ट्रीयता के दो एक साथ प्रयास में निहित है। राज्य धीरे धीरे सांस्कृतिक विविधताओं को अपनाना और बड़े भारतीय राजनीतिक समुदाय के प्रति प्रतिबद्धता। उपरोक्त कथन के आलोक में संघवाद के भारतीय मॉडल की प्रकृति, ये पकड़ लीजिए, संघवाद के भारतीय मॉडल की प्रकृति का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। ऊपर का जो शब्द है उसको देख के संघवाद, भारत का संघवाद कैसा है, ठीक है, तो संघवाद के भारतीय मॉडल की प्रकृति का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए। दोनों में से एक जो आपको अच्छा लगेगा वो बनाए होंगे जो जिनका एग्जाम होगा, ठीक है। तो इस तरह से क्वेश्चन दो है, दोनों में से सिर्फ एक बनाना था, दोनों का नंबर समान था, अड़तीस नंबर। तो नए स्टूडेंट हैं, यदि आप bpsc का तैयारी करते हैं या bpsc की तैयारी साथ में करते हैं तो एक हम लोग का चैनल, नया चैनल खोलने जा रहे हैं, स्टडी टुगेदर bpsc mains. देखिएगा ध्यान से, ये जो चैनल है इस पर सिर्फ bpsc mains की चर्चा होगी, जो भी बातें होगी bpsc mains की होगी। इसमें जो बड़े-बड़े स्टूडेंट रहेंगे, सीनियर स्टूडेंट, जूनियर स्टूडेंट, सभी इसमें टुगेदर मतलब साथ में हम लोग अध्ययन करेंगे, साथ में पढ़ेंगे। उस पर इसमें ज़्यादा फायदा किनको होगा, जो जॉब में पहले से हैं और bpsc का तैयारी करना चाहते हैं, एसडीएम बनना चाहते हैं या ठीक है डीएसपी बनना चाहते हैं, डिप्टी एसपी बनना चाहते हैं, तो आपको बहुत हेल्प मिलेगा इस चैनल से। तो आप इसको क्या करिएगा, ज्वाइन कर लीजिएगा, यूट्यूब पर रहेगा, ठीक है। तो ये आपका रहा दूसरा क्वेश्चन। तीसरा क्वेश्चन चलते हैं। तीसरा क्वेश्चन खंड एक का है, बिहार में गठबंधन राजनीति। गठबंधन जान रहे हैं, राजद और जदयू का गठबंधन चल रहा है। गठबंधन राजनीति के मूल सिद्धांत को विशेषता प्लस राष्ट्रीय हितों की पूर्ति के दृष्टिकोण से विवेचित एवं विश्लेषित कीजिए। तो मेन रूप से है कि यही भारत में गठबंधन की राजनीति के सिद्धांत क्या है, आरजेडी का चल रहा है ना, आरजेडी प्लस जदयू, ठीक है। बिहार में गठबंधन की राजनीति के मूल सिद्धांत को विशेषित कीजिए, राष्ट्रीय हितों की पूर्ति के दृष्टिकोण से विवेचित एवं विश्लेषित कीजिए। तो ये अड़तीस नंबर का क्वेश्चन या तो आप ये बनाइए सर, या तो आप ये बनाइए, या तो फिर अथवा में भी दिया हुआ और में स्थानीय स्वशासन एवं कार्य पद्धति को पंचायती, पंचायती राज तथा शहरी संस्थाओं के सशक्तिकरण के दृष्टिकोण से बिहार में धरातलीय स्तर से उदाहरण के साथ स्पष्ट मूल्यांकन कीजिए। तो ये भी अड़तीस नंबर का क्वेश्चन आपका है, दोनों में से एक बनाना है, ठीक है। तो मेन रूप से इसमें स्थानीय स्वशासन जिसमें कार्य पद्धति पंचायती राज तथा शहरी संस्था के सशक्तिकरण के दृष्टिकोण से बिहार में स्थानीय स्तर से उदाहरण के साथ समझाना। तो स्थानीय स्वशासन से रिलेटेड क्वेश्चन था। ये तीन क्वेश्चन है, तीनों क्वेश्चन कितने कितने नंबर का था, अड़तीस अड़तीस नंबर का, टोटल 114 नंबर पॉलिटी समाप्त। ये पॉलिटी से तीन क्वेश्चन ठीक है, खंड तीन, यानी खंड तीन में टोटल कितने प्रश्न करना था? तीन क्वेश्चन में टोटल कितना था? पहला में पांच था, फिर दूसरा में दूसरा में दो, तीसरा में दो, टोटल कितना? नौ प्रश्न में बनाना कितना था? नौ प्रश्न में बनाना था सात प्रश्न, सात बनाना है। सोचिए आपके पास विकल्प बहुत कम है। पहले होता था कि छह, पहले क्या होता था, पहले छह प्रश्न मिलता था, उसमें तीन बनाना होता था, तीन अड़तीस अड़तीस नंबर का रहता था। लेकिन अब नौ प्रश्न आपको मिल रहा है जिसमें सात आपको बनाना बनाना पड़ रहा है। ठीक है, तो यही थोड़ा सा टफ हो गया है यूपीएससी जैसा, इसलिए हम लिखे थे हेडिंग में कि यूपीएससी जैसा हो गया कि नौ में सात आपको बनाना है और सभी बनाना अनिवार्य है। ठीक है, ये तीन इसी में जैसे क्या हुआ था, पहला में पांच बनाना था, दूसरा में या तो ए या तो बी बनाइएगा तो वहां से एक बनेगा, तीसरा में या ए या बी बनाइएगा तो वहां से एक बनेगा, तो यानी पांच वहां से इसमें एक बनाना था, इसमें एक बनाना था, पांच में पांच यहाँ बनाना था, इसमें एक बनाना था, इसमें एक, टोटल सात प्रश्न करना होता है खंड एक में। इसी तरह भी खंड दो में भी सात प्रश्न करना है, नौ प्रश्न में। खंड तीन में थोड़ा सा कम रहता है, उसमें भी पांच एक छह प्रश्न करना है, उसमें तो और सात प्रश्न में छह करना है, वो तो और कड़ा है। ठीक है, तो चलिए ठीक है, देखते हैं खंड दो में कैसा क्वेश्चन रहा था। खंड दो में किससे कोई प्रश्न रहता है, तो खंड दो में प्रश्न जो रहता है वो वो भूगोल प्लस अर्थशास्त्र, भूगोल प्लस अर्थशास्त्र से क्वेश्चन यहाँ रहता है, यानी ज्योग्राफी एंड इकोनॉमिक्स से प्रश्न यहाँ देखने को मिलते हैं। तो आप यहाँ देखिए क्या क्या प्रश्न पूछा गया। ये भी कितने नंबर का रहेगा, तो ये भी टोटल 114 नंबर का। ठीक है, ये भी पहला प्रश्न चौथा नंबर का पहला प्रश्न क्या है, 38 नंबर का रहेगा, पांच भाग में विभाजित, पांचों को पांचों बनाना है। ठीक है, ये भी सेम ऑप्शन। हम मैं बार बार इसलिए बता रहा हूँ कि नया पैटर्न नया पैटर्न इसलिए कर रहा हूँ कि एक आध साल और करूंगा मैं नया नया पैटर्न, ताकि आपको दिमाग में घुस जाए कि इस तरह से क्वेश्चन पूछा जाएगा। वो जमाना पुराना प्रीवियस अगर आपको कोई दिखा के आपको पैसा ठग रहा है तो ये गलत आपके साथ हो रहा है, बस इसलिए मैं इतना नया नया कर रहा हूँ। ठीक है, तो देखिए पहला क्वेश्चन क्या था, भारतीय मानसून तंत्र की क्रियाविधि विशेषता का विश्लेषण कीजिए। भारतीय मानसून तंत्र की क्रियाविधि, कैसे मानसून भारत में आता है, ठीक है, उसका क्रियाविधि क्या है, उसका विशेषता क्या है, उस पर विश्लेषण करने का था। आठ आठ नंबर के था। जो आठ नंबर के प्रश्न होते हैं उसको आप क्या करिए ना कि साठ शब्द में बना दीजिए, जो सात नंबर का प्रश्न हो उसे पचास शब्द में बना दीजिए। ठीक है, तो ये शब्द आपके पास रहेगा फिट लगभग, तो आप कर पाएंगे। ठीक है, क्योंकि अड़तीस नंबर का प्रश्न रहता है तो अढ़ाई सौ शब्द में बनाते हैं। अड़तीस नंबर का जो प्रश्न रहता है वो अढ़ाई सौ शब्द में, दो सौ पचास शब्द में। तो दूसरा पहला क्वेश्चन था मानसून तंत्र की क्रियाविधि विशेषता, मानसून कैसे भारत में आता है, प्रभावित कैसे करता है, ठीक है, कब आता है कब समाप्त होता है, इस तरह से बातें थी, चार शब्द में लिखना था। चलिए ठीक है, सजा के दूसरा है भारत में ऊर्जा के स्रोत क्या है, भारत में ऊर्जा के स्रोत क्या है, क्या ये घरेलू मांग की पूर्ति के लिए पर्याप्त है? क्या ये घरेलू मांग की पूर्ति के लिए पर्याप्त है? भारत के लिए संभावित वैकल्पिक ऊर्जा के स्रोत क्या है? समीक्षा प्रस्तुत कीजिए। आए आठ नंबर में था, इतना प्रश्न था। तो ऊर्जा के स्रोत क्या है आप जान ही रहे हैं कि बहुत सारे ऊर्जा हम लोग के पास है, नवीकरणीय अनवीकरणीय है, ठीक है। कोयला, विद्युत, जल, बहुत कोयला जल ऊर्जा है, कोयला और तापीय ऊर्जा है, तो ये सबसे है। और हाइड्रोजन ऊर्जा, तो इसको आप आराम से साठ शब्द में लिखना था, तो उतना टेंशन लेना नहीं है, बशर्ते तैयारी आपका सही होना चाहिए। भारत में पर्यटन उद्योग, टूरिज्म इंडस्ट्रीज के बारे में बोल रहा है कि भारत में पर्यटन उद्योग की स्थिति की विवेचना कीजिए था, इसके भविष्य का विश्लेषण कीजिए। तो भारत में पर्यटन उद्योग कैसा है, इसका विवेचना करना है आठ साठ शब्द के आसपास में। बिहार में अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति जनसंख्या का वितरण, मतलब अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति कहाँ है, इनकी सामाजिक स्थिति और दशाओं पर टिप्पणी कीजिए, सामाजिक स्थिति इसका कैसा है। फिर पांचवा क्वेश्चन है कि भारत के प्रमुख भौतिक विभाग में विभाजित कीजिए, सॉरी देखिए भारत के प्रमुख भौतिक विभाजन, भौतिक विभाग में विभाजन कीजिए, जैसे कि गंगा का मैदान, ठीक है, उत्तरी गंगा का मैदान हो गया, तटीय क्षेत्र हो गया, मरुस्थलीय भूमि हो गया, ठीक ना। तो इस तरह से पर्वतीय क्षेत्र हो गया, इस तरह से विभाजित करने का कारण था। तो उस प्रदेश को वर्णन कीजिए जिसमें बिहार राज्य की भूमिका भी, भूमि भी सम्मिलित हो, तथा उस प्रदेश का वर्णन कीजिए जिसमें बिहार राज्य की भूमि तो सम्मिलित हो। तो बिहार राज्य की भूमि किसमें, तो गंगा के मैदान में है, इसमें आपको, इसमें आपको वर्णन करना था। चलिए ठीक है, फिर आइए पांचवा नंबर क्वेश्चन, ये भी अड़तीस नंबर का है, दोनों में से एक बनाना है आपको। आपका ए में या तो ए बना दीजिए या तो बी बना दीजिए, दोनों अड़तीस नंबर का है, समान नंबर समान है, कोई आपको है जो इच्छा बना दीजिए। बिहार की जलवायु को प्रभावित करने वाले कारकों की व्याख्या कीजिए। बिहार की जलवायु को कैसे पर, कौन प्रभावित कर रहा है, जैसे कि आप भी जान रहे हैं कि बिहार की जलवायु को हमारा भी क्या है, नेपाल में जो हिमालय पर्वतमाला है वहां से कुछ बातें हैं, कुछ बातें छोटा नागपुर के पठार से है, तो आप देख के अपना से बनाने का था। और अन्य और क्या है, राज्य में कृषि जलवायु क्षेत्र ये भी है, को किस प्रकार से एवं कितने भागों में विभाजित किया गया है, यहाँ साल में कितने मौसम पाए जाते हैं, इन मौसमों में के कृषि पर, पर प्रभाव को विवेचना कीजिए। तो ये मौसमों, यहाँ मौसम लिखा हुआ, इन मौसमों के कृषि पर प्रभाव, साल में कितने मौसम यहाँ पाए जाते हैं, इन मौसम में कृषि का क्या प्रभाव है, इस पर चर्चा करना था। टोटल कितने भाग में था, पहले तो प्रभावित करने वाला कारक था भाग एक, दूसरा भाग था राज्य की कृषि कितने प्रकार में विभाजित किया है दो, कृषि जलवायु को विभाजित करना है, फिर इसमें क्या था, भागों में विभाजित किया गया।
उसके बाद तीस, तीन तीन, चार चार भाग में क्वेश्चन को ये बांट के पूछा था कि कितने प्रकार के कारक प्रभावित करता है, जलवायु क्षेत्र को कितने प्रकार में विभाजित किया गया है, कितने मौसम पाए जाते हैं और मौसम कृषि पर क्या प्रभाव करता है। तो टोटल चार भाग में पूछा था। ये अड़तीस नंबर का प्रश्न है। अड़तीस नंबर का प्रश्न है तो आपको कम से कम तो 250 प्लस शब्द में लिखना होता है, 250 प्लस शब्द में लिखना होता है ये, ठीक है। चलिए ठीक है, बी देखिए, भारत में जनसंख्या निदेशालय द्वारा शहरों का वर्गीकरण किस प्रकार किया गया है? विभिन्न प्रकार से वर्गीकृत शहरों की 2011 की जनसंख्या के अनुसार कुल आबादी एवं उनके वृद्धि दर पर प्रकाश डालिए। और 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार की जनसंख्या की विवेचना कीजिए एवं राज्य में क्रियाशील जनसंख्या की प्रवृत्ति पर प्रकाश डालिए। ये भी अड़तीस नंबर का था, दोनों में से एक बनाना था, ठीक है। शहरों का वर्गीकरण करना है, उसके बाद दो हज़ार ग्यारह के जनसंख्या में उनकी आबादी देखना है, आबादी में वृद्धि कैसे हुई उसके पर प्रकाश डालना है, बिहार की जनसंख्या विवेचना करना है और उसमें जनसंख्या की प्रवृत्ति कैसे, कार्यशील जनसंख्या की प्रवृत्ति के बारे में प्रकाश डालना है। तो अब तीसरा था, चलिए क्वेश्चन नंबर छह, ये भी अड़तीस नंबर का क्वेश्चन, ये तो या तो ये बनाइए या तो बी बनाइए, या तो ये बनाइए या तो बी बनाइए। भारतीय नियोजन के संदर्भ में अर्थशास्त्र के trickle down theory, trickle down सिद्धांत के प्रमुख तत्व, लाभ, सीमा, आलोचना का स्पष्ट कीजिए। तो ट्रिकल डाउन थ्योरी के बारे में पूछा भारतीय नियोजन के संदर्भ में, पंचवर्षीय योजना से रिलेटेड अगर आप अच्छे से किए होंगे तो ये बन जाएगा ट्रिकल डाउन सिद्धांत, उसका क्या फायदा है, कितना सीमाएं, आलोचनात्मक आलोचनाओं को स्पष्ट करना है। अड़तीस नंबर का था। या तो भारत की मानसून प्रणाली, भारत की जो मानसून प्रणाली है इसके स्वभाव क्या है, इसका प्रकार क्या है, जलवायु परिवर्तन, वितरण, समानार्थी शब्द, पूर्वी और पश्चिमी जेट स्ट्रीम तथा व्यवहारिकता का वर्णन कीजिए। तो या तो वो वर्णन कीजिए या तो ये वर्णन कीजिए, भारत में मानसून प्रणाली को वर्णन कीजिए या तो फिर ट्रिकल डाउन थ्योरी को बनाइए। तो ये था कि था ये भूगोल और इकोनॉमिक्स के प्रश्न, ज्योग्राफी और प्लस इकोनॉमिक्स का प्रश्न था ये। फिर खंड तीन देखते हैं हम लोग। ये टोटल कितने नंबर का था? ये भी टोटल 114 नंबर का था, 114 नंबर, टोटल 114 नंबर का ये भी था, ठीक है। फिर आइए सातवां नंबर प्रश्न। सातवां नंबर क्या है? साइंस एंड टेक्नोलॉजी है। क्या है? साइंस एंड टेक्नोलॉजी से प्रश्न होता है, जो भी कितने नंबर का रहता है? ये बहत्तर नंबर का रहता है। इसके दो प्रश्न करने होते हैं, दो प्रश्न, एक प्रश्न सात नंबर का, एक प्रश्न आठ नंबर का। सात नंबर का प्रश्न जानते हैं कि पांच भाग में विभाजित है ए बी सी डी में, इसको टोटल करना है। तो देखिए पहला प्रश्न था आठ नंबर का, बाकी सब सात सात नंबर का है। तो आधुनिक समाज में कंप्यूटर की क्या भूमिका है, पहला क्वेश्चन था। दूसरा क्वेश्चन था समुचित उदाहरण के साथ तकनीक तकनीक एवं सामाजिक विकास में संबंध को विवेचना कीजिए, ठीक है। तकनीक और सामाजिक विकास कैसे एक साथ संबंध उसका क्या है, इस पर विवेचना कहा। तीसरा प्रश्न था बिहार में औद्योगिक विकास में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की वर्णन कीजिए। औद्योगिक विकास में बिहार में उसका भूमिका क्या है, बिहार में औद्योगिक विकास में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की भूमिका क्या है, वर्णन कीजिए। और चौथा प्रश्न था कि कोरोना महामारी के समय नई तकनीक ने हम लोगों को किस प्रकार सहायता किया, इसका विवेचना कीजिए। पांचवा था सतत विकास में तकनीकी टेक्नोलॉजी की भूमिका पर नोट लिखिए। तो ये पांच था, पांच में पांच करना था। सात नंबर क्वेश्चन पांच भाग में बांटा हुआ था, पहला आठ सात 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 इस तरह से था। टोटल ये कितने नंबर का था, छत्तीस नंबर का था, सॉरी हाँ ठीक ठीक छत्तीस नंबर का हो जाएगा, ठीक है, छत्तीस नंबर का था। और टोटल करना है सातवां नंबर। फिर आठवां नंबर प्रश्न आपके सामने है, आठ ये छत्तीस नंबर का ये भी है, ठीक है, छत्तीस नंबर का प्रश्न है, या तो ए करिए या तो बी करिए, बात सेम है, कोई भी दोनों में से एक करना होता है, ठीक है। तो आठवां नंबर प्रश्न क्या है, तकनीक का दुरुपयोग एवं इसकी गलत प्रयोग, तकनीकी का दुरुपयोग एवं गलत प्रयोग, ठीक है, पर्यावरण, पर्यावरण प्रदूषण के तरफ ले जाता है, जलवायु परिवर्तन का कारण बनता है, ठीक है। उचित उदाहरण, उचित उदाहरण से सहायता, उचित उदाहरण के सहायता से विवेचना कीजिए कि किस प्रकार भारत के पर्यावरण के लिए तकनीकी दुरुपयोग एक अभिशाप बन गया। तो ये क्वेश्चन था, तकनीकी दुरुपयोग का गलत प्रयोग एवं उसका प्रदूषण तरफ ले जाता है, जलवायु परिवर्तन का कारण बनता है, भारत में यह कैसा अभिशाप बन गया। बस इस तरह से इसको बनाना था, या तो फिर, या तो फिर ये बना दीजिए आप अड़तीस नंबर छत्तीस नंबर का क्वेश्चन, हम लोग ने जीवन में क्रांतिकारी परिवर्तन लाने में नैनो टेक्नोलॉजी, नैनो टेक्नोलॉजी के पास असीम संभावनाएं हैं। मानव स्वास्थ्य के संबंध में नैनो टेक्नोलॉजी के उभरते प्रयोग को विवेचना कीजिए, छत्तीस नंबर के था। तो आज analysis हुआ gs paper 2 का, क्वेश्चन कैसा पूछा जा रहा है, किस तरह से बनाना होता है, कितने प्रश्न करना होता है, ठीक है। यदि वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक बार आप वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले। ये उनहत्तरवां bpsc का gs paper 2 का mains था, तो आपको आशा है कि आपको ये अच्छा लगा होगा, ठीक है। ये यहाँ से प्रश्न इस डायरेक्शन में आप तैयारी अगर करके रखते हैं तो आपको बेनिफिट bpsc mains में होगा। यदि आप जॉब में हैं और bpsc का तैयारी करना चाह रहे हैं तो इससे बढ़िया प्लेटफॉर्म ऐसा करिए कि आप लोग, हम लोग सब साथ में मिलकर एक ऐसा प्लेटफॉर्म क्रिएट करें जिसमें कि सिर्फ bpsc के mains की बातें हो। प्री छः महीना का विषय वस्तु होगा, जब mains का तैयारी हो जाएगा तो प्री बहुत कम समय में तैयारी हो जाएगा। क्योंकि हम लोग क्या हो क्या रहा है कि प्री तो निकल जा रहा है, mains में दिक्कत हो जा रहा है बार बार, इसलिए तो हम लोग क्या करेंगे, mains का पहले तैयारी अच्छा से कर लेंगे, उसके बाद प्री का तैयारी करेंगे, ठीक है। ताकि प्री का तैयारी लगभग सभी स्टूडेंट के हुआ है, मतलब हुए रहता है, छः महीना में हो जाता है, लेकिन mains में कम समय मिलता है, प्री के बाद जब रिजल्ट आता है तो mains में बहुत कम समय मिलता है, इसलिए पूरा कवर नहीं हो पाता है। तो हम लोग क्या करेंगे, आपस में मिलकर एक प्लेटफॉर्म तैयार करेंगे जहां पर सिर्फ mains की बातें हो, आंसर राइटिंग की बातें हो, टॉपिक की बातें हो, करंट अफेयर की बातें हो, और उसी पर हम लोग चर्चा करेंगे। तो यदि वीडियो को आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो एक बार लाइक कर दे, और चैनल जो स्टडी टुगेदर bpsc mains, यहाँ सिर्फ mains की बात होगी, ये चैनल को आप सब्सक्राइब यूट्यूब पर खोज के सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। और धन्यवाद, जय हिंद।